हेलो एवरीवन, रोज़ रोज़ खाने में क्या बनाएं समझ में ही नहीं आता, तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी डिश जिसे आप सिर्फ एक ही बर्तन में बनाकर पूरे परिवार को खिला सकते हैं और इसका टेस्ट बेहद शानदार है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है, इसमें हम दो चम्मच देसी घी डाल देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह यहाँ पर रिफाइंड oil भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही देखिए घी हल्का सा गर्म हो गया है तो हम इसमें यहाँ पर कुछ खड़े मसाले डालेंगे। इसमें है दो तेज़पत्ता, पाँच टुकड़े हमने काजू के डाले हैं, एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग और एक हरी इलायची, और इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा फ्राई कर लेंगे। खड़े मसालों का इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और देखिए जैसे ही ये खड़े मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो मैं इसमें एक प्याज स्लाइस किया हुआ डाल दूंगी और इसे भी हम अच्छे से गोल्डन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज यहाँ पर स्किप कर सकते हैं, यानी बिना प्याज के भी इन्हें बना सकते हैं। और ये देखिए जब प्याज हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो हम इसमें थोड़ी सी अदरक डाल देंगे। अदरक के जूलियंस काटे हैं मैंने यहाँ पर, आप चाहें तो वैसे बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। दो टमाटर डाल देंगे बारीक कटे हुए, एक गाजर जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है इसमें डाल देंगे, और छः से सात टुकड़े मैं यहाँ पर फूल गोभी के डाल रही हूँ, और एक हरी मिर्च को बीच से इस तरीके से काट कर डाल देंगे। इसमें सब्जियाँ आप अपनी पसंद की कोई भी डाल सकते हैं या जो भी आपके घर में हो आप वो डाल सकते हैं। साथ ही इसमें हम आधा कप मटर डाल देंगे। ये ताज़ी हरी मटर मैंने यहाँ पर ली है और इन सब्जियों को दो मिनट के लिए अच्छे से इस तरीके से भून लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इन्हें वापस एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे ताकि जो सब्जियां हैं वो थर्टी टू फोर्टी परसेंट अच्छे से पक जाएंगी, यानी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएंगी। और जब तक हमारी ये सब्जियां थोड़ी सी पक रही हैं तब तक मैंने यहाँ पर एक कटोरी में चार चम्मच दही लिया है। इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अगर आप तीखा खाते हैं तो आप थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और एक छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर हमारी सब्जियों को भी देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं पकते हुए। जो टमाटर हैं वो हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं इसमें यहाँ पर ये दही और मसाले का मिक्सचर डाल दूंगी और इन्हें सब्जियों के साथ अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए पहले दही अपना पानी छोड़ देती है, फिर हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसमें से घी रिलीज़ नहीं हो जाता या फिर oil रिलीज़ नहीं हो जाता। और हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। यहाँ पर मैंने एक कटोरी गोल्डन सेला चावल लिए थे और उसे अच्छे से धोकर दो घंटे के लिए भिगो दिया था। अगर आप बासमती चावल ले रहे हैं तो आप उन्हें सिर्फ आधे घंटे के लिए भिगो दीजिए। और ये देखिए जब चावल अच्छे से भीग चुके हैं तो मैंने इनका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। और ये देखिए दही का जो सारा पानी था वो ख़त्म हो चुका है और इसमें oil या घी भी रिलीज़ हो चुका है। जिस कटोरी से हमने चावल नापे थे उसी कटोरी से नापकर मैंने इसमें दो कटोरी पानी डाल दिया है, यानी चावल का आपको डबल पानी लेना है।
अब इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। अगर आपके पास पुदीना है तो आप इसमें यहाँ पर आठ दस पत्ते पुदीना के भी डाल सकते हैं। यहाँ पर आप इस पानी को थोड़ा सा टेस्ट कर लीजिए। इस पानी में हल्का सा नमक तेज़ होना चाहिए, क्योंकि जब हम इसमें चावल बनाएंगे ना तो वो नमक एकदम एग्जैक्ट रहेगा, क्योंकि इन पुलाव में अगर नमक थोड़ा कम होगा ना तो उनका टेस्ट नहीं आएगा अच्छे से, और बाद में नमक डालना इतना आसान नहीं होता है पुलाव में या फिर चावल में। वही देखिए, जब पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है तो अब हम इसमें ये चावल डाल देंगे सारे और इन्हें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। चावल डालने के बाद एक बार हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और इसमें तेज़ उबाल आने देंगे। और साथ ही इसमें मैं यहाँ पर ये पत्ता गोभी डाल रही हूँ तकरीबन आधा कप, और इसे भी एक बार मिक्स कर लेंगे। और अब गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे ढक देंगे और ढककर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से पूरा पानी अच्छे से सूख नहीं जाता और साथ ही चावल जो हैं बिल्कुल अच्छे से पक नहीं जाते। बीच बीच में आप ढक्कन हटाकर एक से दो बार चला लें। ये देखिए, हमने इसे एक बार चला लिया है। इसमें जो थोड़ा सा पानी है तो हम इसे ढक करके कुछ देर के लिए और पका लेंगे। और ये जो पुलाव बनते हैं ना, बहुत टेस्टी बनते हैं। इसको कोई झंझट भी नहीं है, मतलब बहुत सारे बर्तन भी जूठे नहीं होते हैं। इसका जो टेस्ट होता है ना दही की वजह से बहुत बढ़िया आता है। आप इसे एक बार ज़रूर बना कर देखें। और इसमें हमने ढेर सारी वेजीज डाली हैं तो जिसकी वजह से काफ़ी हेल्दी भी रहता है। आप इसे सफ़र में लेके जा सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। और ये देखिए, हमारे पुलाव बन के तैयार हैं। कितने परफेक्ट और कितने बढ़िया बने हैं। इसमें एक एक चावल का दाना बिल्कुल खिला खिला है। अभी ये बिल्कुल गर्म है, अगर ये ठंडे हो जाएंगे ना तो और ज़्यादा खिल जाते हैं। सब्जियों का जो इसमें टेस्ट है और साथ ही जो चावल हैं बहुत टेस्टी, बहुत लाजवाब हैं। अगर आपका कभी भी बहुत ज़्यादा खिलारा मचाने का दिल ना हो किचन में, यानी फटाफट आप कुछ टेस्टी सा बनाना चाहते हैं, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी भी है और साथ ही हेल्दी भी है और इसे फटाफट आप बना सकते हैं बिना किसी तामझाम के। और सब्जियां तो आप इसमें जो भी आपके घर में हो आप इसमें वो डाल सकते हैं। तो लीजिए, मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, बहुत टेस्टी है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।